हेलो एवरियून वेलकम टू मैं चैनल आज किसी विद्ध करेंगे क्लास 12 एंसी आरटी इस्ट्री के चप्टर नमबर 10 के बारे में जिसका शिशक है विद्रोई और राज और जिसमें मुख्य थै किसके बारे में बात की गई है 1850 कांदोलन और उसकी व्यक्या कि दी गई है तो यह जो वीडियो है यह इस चप्टर से लेटीड सेकेंड वीडियो है इसे पहले हम 1813 की कांदी के शुरुआत क्यों ही और इसमें मुख्य कांद क्या रहे हैं इस कांदी के शुरू होने के इस बारे में हम बात कर चुकी हैं फर्स वाली वीडियो में आज हम बात करेंग कि जो विद्रोई हैं वह क्या चाहतीं थे तो उन्होंने किस के लिए इस काम को उजपन दिया है अंग्रेज जो हैं उनकी विद्रोई हों के बारे में किया जो व्यक्भा थी या वनको क्या मानते थे तो वह वह सिपाई जो भी सिपाई थे वह सामन्य लोग थे और ज्यादा पड़े लिखे नहीं थे तो इसका क्या हुआ इसका सरभार्ख पे सबसे ज्यादा हुआ क्योंकि इतियासकार हैं जो उनको इतियास लिखने के लिए अंग्रेजी दस्ताविज जो पर निर्बन रहना पड़ यह सCrपाई केवल गोष्णाई और यह गोष्णाई कैसी गोष्णाई होती थी मोखिक होती ठीक है तो मोखिक गोष्णाई उनका खोई लिखित शक्षय的時候 नहीं था इसलिए केवल एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक ही बाते गई और इस चारों का प्योग किया है जिसे पता नहीं चल पाया कि उस टाइम वे जो विद्रोई हैं वह क्या चाहते थे तो विद्रोईयों की जुम्नेर बात है वह में पता नहीं चल पाई सिर्फ अपने उदिश्य को पाणे में सफल रहे यानि कि उस टाइम पे उन्होंने जो भी दरव किया है तो उसमें उन्होंने कैसे सफलता हाशी की तो इसके लिए उन्होंने एकता की भाणा कहां से आई 1800 स्ताउन के विद्रोयों में जो भी थी बाते वो क्या थी सारी गोशनाओं में जाती और धरम का कोई बेदबाव उन्होंने नहीं किया और सभी लोगों से उन्होंने आवान किया इस यूद में शामिल होने के लिए सारी गोशनाए मुस्लिम राजकुमारों और नुवाब का ही रहा है इत्सियारों में अतीत की जो जो भी इत्सियार दिये गए हैं यानि कि मुगलकाल को मुख्यर धान माना है और इसमें हिंदू-मुसलिम एकता का गुंगान करके मुहमद और महवीर की दोहाई देके जनता से युद में शामिल होने के लिए अपील की गई है तो इ अंग्रे जोने हिंदू-मुसलिम एकता को तोड़ने के लिए बहुत ज्यादा कोशिश की हैं उन्होंने पूरी कोशिश की हैं कि वो लड़े लेकिन वो इस कोशिश में ऐसा फल रहे हैं उसका मुख्य कारण ये रहा है कि पुरानी जो जड़े हैं भारत की वो सभी धर्मो में मेलन साथ पाई गई हैं क्योंकि जैसे कि एक बर जो है वास्त में क्या था एक मुस्लिम शासक था लेकिन उसने अपने टाइम पे सभी धर्मों को ब्राबरी का धर्जा दिया है और इसी तरह से अन्हें सासक भी ये नहीं है कि सरफ मुस्लिम ही उनके आंदरवारी होते थे हिंदू मतलब जो भी उनके रह रहे थे वो सभी मिल जलकर रहते थे तो अंग्रीजी शासनी क्या है फिर बरेली के हिंदू और मुस्लमानों के खिलाब बढ़काने के लिए उनको 50,000 रूपे तक खर्च कर देते हैं कि ये दोनों आपस में लड़ें तो इस तरह से जम गर्च गोषना पतर तो इस गोषना पतर में क्या-क्या बताया गया है तो इकिन लोगों के लिए यह है यह मुख्यत जमीदारों व्यापारियों सरकारी करमचारियों और कारीगरों से यह अपील की गई हैं कि जितने ज्यादा अप्ति वह लोग इस यूद में शामिल हो जाएं जैसे कि जमीदारों से जमीदारी पारा जीरेक्श में । या चोटे जमीदारों को बिलकुल उनकी जमीन से हाथ होना पड़ा तो इस तरह से उनुने अंग्रेजों ने इपने फायदे के लिए हर तरह की लोगों को क्या किया है बहुत ज़्यादा दबाया है और फिर सरकारी करमचारियों के क्योंकि विद्रो का कारण ही क्या रहा है इसी तरह से कारिगर भी बरबाद होगे तबाह होगे और पंडित फकीरों से भी कि वो हिंदू मुसलिम को आपस में लडाना चाह रहे थे तो इसलिए सभी से प्राथां की गई कि सभी स्यूद में शामिल हो जाए तो यह जो उत्पीडन हो रहा था सभी वर्गों का उसके खि क्या है या अंग्रेजों की क्या नीती रहा है उत्पीडकों के खिलाफ उन्होंने क्या-क्या हत्खंडे अपनाई हैं तो इस घुष्णा पत्र में क्या है देशी रियस्तों प्यकप जया समझ जोते के उलंगन के लिए अंग्रेजी सरकार की निंदा की गई है और ब्रेट को के खिलाब उन्च और नीच के बेद को खतम करना चाते थे यानि कि यह सभी को बराबर लेके चलना चाते थे तो इसलिए लोगों ने क्या की व्यकल्पिक सकते की तलास यानि की अंग्रेजों को भगा कर ऐसी सकता जो उनके फायदे में हो तो ब्रेटिस आसन दवस्तों जाने के बाद विद्रोही दिल्ली लखनो और कानपूर में अलग तरह किस्ता स्थापित करने की कोशिश ने लगे रहे और अठारवी सदी के ब्रेटिस पूरो दुनिया की स्थापना की वो कोशिश करने लगे जैसा कि हमने पिछली वीडियो में जाना था कि जो यूपी स इपर स्वयम कपड़ा करके वहां से यह जो पूराणी तरह की जुस जासां में विश्दा है तो क्या चाहते हैं विद्रोही ते लिए तो उन्टाहट पारत पंप करने के लिए हुकमिनद की वीवस्ता की व्यायों देटी में एक रिग्यों गई उनकी पुर्यना है जैसे कि मुगलों से एकता को ही आधार बनाक उन्होंने निन्दुल मुस्लिम को एक दिखा के अंग्रेजों को एसा फल रहा है उनकी इरादे में कि वो इनके बीच फूट डाले विद्रहियों की सासन व्यस्ता का पहला उदिश्य क्या रहा है यूद की जरूरते और इसकी जरूरतों को पूरा करने के लिए जा सके हमने पहली वीडियो में जाना क्या किया सरकारी खजाने को लोटा ठीक है सरकारी दफ्त्रों पे उन्होंने कब जा किया क्या किया सरकारी खजाना उन्होंने लोटा है अवद के प्रतिरों में सबसे लंबा आ को दबाने के लिए अंग्रेजों ने क्या-क्या नितिया अप्लाई हैं तो इसके लिए हम जानते हैं कि उन्होंने अपनी तरफ से पुर्य प्रियास की हैं लोगों को दबाने के तो तरफ 18 सुस्तान के विद्रो को कुचलने के लिए बरपूर कोशिश की उत्रभारत को दोबारा जीतने के लिए और विद्रोईयों को शांत करने के लिए फोजीयों के लिए उन्होंने नए कानूर बना दिये और अठास तान में उत्रभारत में मार्शल लालागू करके फोज अपसरों अंग्रेजों को आदेश दिया कि विद्रोईयों को जो भी क्या कर रहा है साथ दे रहा है उनके साथ सामिल जो लोग है उनके भी मुकदमा चला जाए उनको सजा दी जाए मुकदमों की सामने प्रिकरिया बंद कर दी कि मुकदमे भी बंद कर दी और विद्रोईयों को सजाए मोत दी जाए नई विशेश का नौन और बिटेंस से मंगाई सैनिक टुकडी ने विद्रों को खुचलने की पूरी कोशिश की है दिली को खब्जे में लेने की अंग्रेजी सरकार की कोशिश जून से स्तंबर तक चली और दोनों तरफ से पूरी कोशिश की गई लेकिन फिर भी क्या हुआ कि जो विद्रोई हैं वह अपने अब विद्रों को जारी रख रहे हैं और जो अंग्रेज हैं वह पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं भारतियों को दबाने के लिए यह जो लंबी लडाई है वह कब लगबग 1858 में दिली को कबजे में लेकर समाप हो पाती है तो इसके बाद क्या हुआ उत्रभात के विशाल भूबाग में बड़े बूस्वामी बड़े बड़े जिन के पास ज्यादा जमीदार जमीन थी मतलब बड़े जमीदार कासकार विद्रों में शामिल हो गए अंग्रेजों ने इस एकता को तोड़ने के लिए जम लोटाने का श्वाशन दे दिया विद्रों के चव्यां रही है काट किस तरह का प्रभाव रहा है तो विद्रों में जनकी के लिए प्रशासनिक श्वियों बत कर चुके हैं कि मुक्षिक प्रशाशन पेहिना था पोजियों की चिटि और डाइरियां उस टाइम पे पोजियों नहीं आतम कथा और सरकारी दस्तावेश तो यह जो है मुख्य साधन रहे हैं जो भारत में जो भी विदेशी आए हैं उनके दस्तावेशी मुख्यते काम आए हैं भारतियत यह सको जानने में या जैसे कि जो पोजी हैं जो फोज में इसे उन्होंने थोड़ीबो डाइरियां और अपनी यह कथाएं उसमें लिखी हैं तो उनसे हमें पता चला रहे हैं नेक्स्ट टूपिक हैं हमारा रक्षकों का अभी नंदर्न की जो रक्षक हैं भारतिय समाज के उनका अभी नंदर्न का स्वागत किस तरह से किया गया है उतारा सोफ में तांस जोंस वकर ने एक चितर बनाया है जिसको Arbeit को को लिखनों के बारे में जो चित efficiency है आन रिहिज इतने प्रेशान विद्रोईसों ने किये हैं तो इसमें मुख्य तक क्या है कि विद्रोयों ने जब लकज्मों पे घेरा डाला तो लखनों का जो कमिशनर है हैं लाइन्स लारेंस उसने शायोν को रखा किया और सउक्षित रेजिडेंसी में शुराण बाद में लॉरेंस को मार दिया गया प्रंटु करनल इंटल! में रेजिडेंसी जहांनपी उनकी सुछित रही कि यह रजीडेंसी इतने ज्यादा होपनाझ समय राया है उनका विद्रोईयों के प्रती तो रेजिदेंसी में भी वोस रखें 25 स्टमबर को क्या हुआ जेम्स ओर्टरम और हैंरी हेवलो के नितरतम में विद्रोईयों को तितर वितर किया गया और इसके 20 दिन बाद आता है कॉलिंग केमबल उसने बारी सेना के साथ ब्रेटेस रक्षक सेना को घेरे से छुड़वाया और बारकर की जो प्रेंटिंग है कामबल के आगमन का जिशन बनाती है कैनवास के बीच में क्या है और टरम केमबल और हुलक को दर्शा गया है जो की उजाले में खड़े हैं और अंधेरे इससे में टूटी हुई रेजिडेंसी को दिखा गया है यह वो चितर है जहां पे अंग्रेज जो की जो है कहेंगे मायूसी या उनके भूलेपन या उनके जैसे की नाकाम होने को दिखाया गया है अब अंग्रेज ओरते और ब्रेटेन की परतिस्टा जो यह चितरा को दिखाई दे रहा है इसमें पता चलता है कि किस तरह से अंग्रेज ओरते निशाई हैं और बच्चे किस तरह से लेटे हुए हैं और किस तरह से वो ऐसाई हैं त चित्र का नाम क्या है इन मेमोरियन और इसमें एंग्रेज और बचेक दूसरे से लिप्टे वे दिखाए गए हैं वे लचार और मायूस हैं मानों की भेनगड़ी की वो आशंकात दर्शा रहे हों अपनी बेस्तिव मानों और मौन का इंजार करे हों हालांकी चित्र में कोई ऐ दिखाए गई है तो यह लेड़ी कौन है यह लेड़ी है मिस विलर जो अकेले ही विद्रोईयों से मुकाबला कर रही है नीचे गिरी जो यहां पुस्तक दिखाई दे रही है आपको चित्र में यह बाइबिल है और पास में जो भारतिये विद्रोई हैं वो मरे हुए या ल बख सिखाने की तो जैसे इस ब्रिटेन में गुस्चे और सकते का माहल बना बदले की मांग जोर पकरने लगी माहल ऐसा बना मानोन न्याई के मूल्य की रक्षा करने के लिए ब्रटेश सथा को धी गई चुनती के लिए विद्रोई को चलना जरूरी हो गया हो अंग्रेजो किया है कि वह बेद घुष्य में हाथ में तलवार दूसरी में ढाल लेकर सिपाईयों को पैरे तले कुचल रही है इस तस्वीर में हमने यह देख लिया है और विद्रोईयों को मिर्तिव दंड देने के भी चित्र उन्होंने बनवाए हैं जिसमें दर्शाय गया है कि विद परदेशन के लिए कितनी निर्मम दंड दिया गया लोगों को जैसे की फांशी बेड़ काया गया तो के मौहनें में बांध के उनको उड़ाया गया इस तरह की निर्मता से भार्तियों की हट्त्य की गई नहीं थी यह विरोधियों के विवार से बहुत ज्यादा प्रेशान हो चुके थे तो प्रतिरोद के शोर में उनके पास अब दया की कोई जगह ने थी कैनिंग ने जब यह कहा कि नरमता और दया बावस इस पाईयों की उपादारी मिल सकती है तो ब्रेटिस प्रेस में उनका मुझाग उड़ाया गया और ब्रेटिस मैगजीन जो है पंच उसमें कैनिंग को नेक बुजर्ग के रूप में दिखाया गया है उसे नेक बुजर्ग उसका एक हाथ सिफाई के शिर पर जो नंगी तलवार और कटा लिये और दोनों हाथों से ही खुन टपक रहा है तो इस तरह से जो है वो सिफाई के लिए या पूरे मतलब दोनों अंग्रेज और भारतियों के लिए क्या एक नेक बुज़र के रूप में दिखा गए हैं अब राश्रवात दी जो द्रश्य हैं उनकी कलपना भी की गई है तो इन सभी लोगों ने सामराजवादी सासन के खिलाप करवाई हैं की तो ऐसे ही जैसे इंग्रेजों ने अपनी प्रतिष्टा म भी चितर बनाए हैं तो जैसे कि इसमें क्या है वहां हमने कंग्रेज ओरत को मिस्विलर को देखा उस चितर में अठियार बठाए हैं और यहां इस चितर में हमें क्या दिखाई दे रहा है कि यह जो है यह गोड़े पर बैठी हुई है जासी की रानी और जो सिपाई है मंग पुद्रा कुमारी चोहान ने क्या बता गया है कि खुब लड़ी मर्दानी वो तो जासी की वाली रानी थी तो इस चितर में भी जो है राने को म्रयाद्धा युद्धा के रूप में दर्शा आ गया है तो इस लेसन से रिलेटेड जितने टॉपिक थे यहां इस वीडियो में यह टॉपिक कवर हो जाता है तो नेक्स वीडियो में हम नेक्स लिसन हिवारे में डिसकॉस करेंगे तो इस लाइक दे वीडियो प्लीज शेर और सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्स पोर वाचिंग दी वीडियो